हेलो दोस्तों, अब एक महीने का ड्यूरेशन बचा हुआ है अपने आंसर राइटिंग का और 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने को है। बीच में कोर्स ज्वाइन करने कोई मतलब बनता नहीं है यारो। एट प्रेजेंट 32 स्टूडेंट हैं, जिसमें कि 15-16 जो है आंसर लिख रहे हैं और अभी जो क्वेश्चन बचा हुआ है एक से बढ़कर एक है और एक कंसेप्ट को आप समझेंगे तो उससे आपको बहुत सारा आइडिया लगेगा, ठीक है। और जो ये डिस्कशन है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में हो रहा है। इंग्लिश में ना ही प्रॉब्लम हिंदी मीडियम को आ रही है ना ही इंग्लिश मीडियम को आ रही है। और क्लास जो है दो घंटे का आठ बजे से लेकर दस बजे तक चलता है। फीस जो है ओनली सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, जहां की बाहर में इसका चार्ज दो हज़ार रुपये ढाई हज़ार रुपये है। हम लोगों ने मात्र छः सौ रुपये में ही जो है ये आंसर Writing Batch जो है वो चलाया है। और टॉपिक क्या क्या बचे हैं आप देख लीजिए। राष्ट्रीय विज्ञान एवं तकनीक नीति, आज जो है national science and tech policy होगा। भारत में जो है चार बार अभी तक नेशनल साइंस टेक पॉलिसी आ चुका है। उसका स्वरूप जो है बदलते गया है। पहली बार 1958 में आया था, दूसरी बार 1983 में आया था, तीसरी बार 2003 में आया था और जो है चौथी बार 2013 में आया था, ठीक है। तो किसमें क्या क्या अचीवमेंट हुआ, क्या फेलियर रहा, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। और अभी जो पांचवा ड्राफ्ट तैयार हुआ है national science tech innovation policy का, उस पर भी बात किया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू जो है ये इंडियन स्पेस प्रोग्राम आने का बहुत हाई चांसेस है, क्योंकि आप जानते ही हैं चंद्रयान थ्री सक्सेस हुआ है। उसके अलावा और भी जो है बहुत चीज पाइपलाइन में है। वीनस मिशन है, गगनयान है, ठीक है, भारत का अपना जो है स्पेस स्टेशन है, बहुत सारी चीजें हैं। और इंडियन स्पेस प्रोग्राम जो है बहुत सक्सेसफुल काम कर रहा है भारत के लिए। फॉरेन रिजर्व, विदेशी मुद्रा जो है इकट्ठा कर रहा है और सभी जगह जो है भारत का नाम ऊंचा हो रहा है इंडियन स्पेस प्रोग्राम के चलते। तो उसको हम लोग देखेंगे, इसरो के बारे में जानेंगे, साथ ही साथ रिमोट सेंसिंग और जीआईएस का क्या यूज है उसको समझेंगे। Question number three, again Indian nuclear programme, भारतीय परमाणु कार्यक्रम। आप देख ही रहे हैं कि भारत सरकार जो है अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी पे काफी फोकस कर रहा है। इस, इसके अंतर्गत ही जो है नवीकरणीय ऊर्जा, ठीक है, उसके थ्रू जो है 50% का टारगेट रखा गया है, उसमें जो है ये भी ऐड होगा। ध्यान रहे दोस्तों कि जो परमाणु कार्यक्रम है ये नवीकरणीय ऊर्जा का हिस्सा नहीं होता है। हम कंसिडर तो कर लेते हैं लेकिन नहीं होता है। और एट प्रेजेंट ये तीन परसेंट ही है जो भारत में ऊर्जा उत्पादन होता है, उसमें इसका योगदान मात्र तीन परसेंट है। इसको बढ़ा के ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट करना है। तो इंडिया का जो थ्री टीयर स्पेस प्रोग्राम है वो, मतलब सॉरी थ्री टीयर जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो क्या है उसके बारे में जानेंगे। और इंडिया अभी second phase fast breeder reactor में चल रहा है, वो क्या होता है और कैसे काम करता है, क्या एडवांटेज है, क्या चीज़ है, सब कुछ समझेंगे, ठीक है।
चौथा क्वेश्चन जो है पर्यावरण, ठीक है, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, जो भारत का सबसे इंपॉर्टेंट अम्ब्रेला स्कीम है पर्यावरण संबंधित, उसको हम लोग जानेंगे। सेवन जेपीएससी में पूछा था फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, वन संरक्षण अधिनियम, तो इस बार जो है या तो ये आ सकता है या फिर हम लोग थोड़ा बहुत वो भी देख लेंगे, वाटर पोल्यूशन को कंट्रोल करने वाला एक्ट 1974 वाला और एयर पोल्यूशन कंट्रोल 1981 वाला। शॉर्ट नोट्स भी तो आ सकता है सोलह सोलह नंबर करके। उसके अलावा साइबर सिक्योरिटी तो कहना ही कहना है, क्या है यार। अभी आप देखे होंगे कि जो है 81.5 करोड़ का जो आधार जो है इंफॉर्मेशन वो लीक हुआ है और काफ़ी जो है मतलब होता है ना, शर्म की बात है। तो भारत में साइबर सिक्योरिटी का क्या स्टेटस है मतलब, और ये कोविड में जो साइबर क्राइम है वो काफ़ी बढ़ गया है। चाइना आए दिन जो है हमला करते रहता है, साइबर अटैक होते रहता है और भारत जो है ये सब देखते हुए अभी डिफेंस सिस्टम जो कि बहुत ही क्रिटिकल है, उन्होंने अपना operating system Maya operating system start किया है। उसके बाद जो है स्वास्थ्य नीति, कोविड के आने से जो है भारत के जो है जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर उसका पोलखोल हो गया है और स्वास्थ्य नीति जो है अब एक नई आनी चाहिए कंसीडरिंग पेंडेमिक। और अभी तक इंडिया में जो है तीन बार जो है आपका स्वास्थ्य नीति तैयार हुआ है। नाइनटीन एटी थ्री में पहली बार आया था, 2002 में दूसरी बार और 2017 में जो है तीसरी बार। तो इस पे हम चर्चा करेंगे कि इसका क्या अचीवमेंट रहा, क्या फेलियर रहा और अभी कोविड पेंडेमिक को देखते हुए क्या होना चाहिए। इसमें हम लोग आयुष्मान भारत जो स्कीम है दोस्तों वो भी हम लोग इंपॉर्टेंट जो स्कीम है वो भी डिस्कस करेंगे, या जो इंपॉर्टेंट एक्ट है वो भी कंसिडर करेंगे, ठीक है। उसके बाद ग्लोबल एनर्जी क्राइसिस तो पेंडेमिक के टाइम से ही काफ़ी न्यूज़ में है और पहले यूक्रेन रशिया वार के चलते और अभी जो है इजराइल हमास के वार के चलते जो है ये और ज़्यादा बढ़ गया है। तो ग्लोबल एनर्जी क्राइसिस क्या है, उसका जो है क्या इम्पैक्ट विश्व पर पड़ रहा है और भारत उसके लिए आ, क्या कदम उठा रहा है, इंडिया पे क्या इम्पैक्ट है और क्या कर रहा है वो देखना है। साथ ही साथ झारखंड स्पेसिफिक क्वेश्चन जो आने का बहुत हाई चांस है कि जो झारखंड का कृषि जलवायु क्षेत्र है एग्रोक्लाइमेटिक ऑफ झारखंड, वो क्या है। तो जो एग्रोक्लाइमेटिक जोन है ये प्लानिंग कमीशन ने पूरे भारत को पंद्रह जोन में डिवाइड किया है और ये काफ़ी रेलेवेंट भी है। भले प्लानिंग कमीशन चला गया लेकिन उसकी कुछ कुछ चीज़ें जो है वो अभी रेलेवेंट ही है। और अपना जो झारखंड है ये सातवें एग्रोक्लाइमेटिक जोन में आता है, जिसको फर्दर तीन जोन में बांटा गया है और उसके साथ ही उसका क्या प्रॉब्लम है वो भी हम लोग को डिस्कस करना है और क्या सॉल्यूशन होना चाहिए। बिना सॉल्यूशन के तो काम चलेगा नहीं, उसको भी डिस्कस करेंगे।
भारत पे जलवायु परिवर्तन का असर, impact of climate change in India, जैसे कि हिमालय पे क्या असर है, कोस्टल सिस्टम पे क्या असर है, प्लेन पे क्या असर है, और भारत सरकार जो है इसके लिए क्या कदम उठा रही है। और साथ ही साथ एक क्वेश्चन जो है हमने इकोनॉमिक्स का भी कंसिडर किया है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक में सुधार, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक में क्या सुधार की ज़रूरत है, इनका फंक्शन भी जानना है और क्या आ, होता है उसको भी देखना है दोस्तों। और हम लोग करवाते कैसे हैं, जैसे कि मान लीजिए कि आज national science and tech policy होगा तो हम लोग जो है इसका बेसिक बता देंगे कि भाई इसका ज़रूरत क्यों पड़ा। इंडिया में जो है अभी तक चार बार, 1958 में पहली बार, 1983 में दूसरी बार, 2003 में तीसरी बार और 2013 में चौथी बार जो है साइंस टेक पॉलिसी आया है। उसका क्या अचीवमेंट रहा, उसमें क्या हुआ, और अभी जो प्रेजेंट सर्कमटेंसेज हैं उसको देखते हुए अब जो एक नया ड्राफ्ट तैयार हुआ उसमें क्या चीज़ है, ठीक है। तो इसको जो है आपको हम बता दिए हिंदी इंग्लिश मिक्स करके और मेन मेन पॉइंट्स आपको जो है लिखवा दिए, ठीक है। उसके बाद आपको एक दिन का टाइम मिलेगा, एक क्या बस दो दिन, क्योंकि एक दिन गैपिंग करके आपको, जैसे कि मान लीजिए कि आज हुआ क्वेश्चन तो कल छोड़ के परसों आपको इसका आंसर जितना आपको ठीक लगे, तीन पेज, चार पेज, दो पेज, जैसा भी आपको ठीक लगे आपको आंसर लिख के जमा करना है। और बाकी लोग भी अपना आंसर लिखेंगे। ग्रुप में ऐसे भी लोग हैं जो कि आ, कोई मतलब जेपीएससी का इंटरव्यू फेस कर चुका है, कोई बीपीएससी का इंटरव्यू फेस कर चुका है, ठीक है, या फिर बहुत लोग ऐसे हैं जो कि मेंस लिख चुके हैं। तो वहाँ से आपको काफ़ी आइडिया लगेगा। एक तो आपके आंसर का इवोल्यूशन होगा, साथ ही साथ आप दूसरों का भी आंसर देखेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो जो लोग जुड़ना चाहते हैं वो लोग अभी ही जुड़ जाएं।